आज मैं आप लोगों को जो गवर्नमेंट कॉलेजेस है उसकी एक लिस्ट ऑलरेडी मैंने एक वीडियोस बनाया है और उसकी लिस्ट भी उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दी थी कि गवर्नमेंट कॉलेज कौन सा है, एडेड कॉलेज कौन सा है, जो फंडेड कॉलेज किसको, मतलब कौन से कॉलेज को फंड देते हैं गवर्नमेंट, तो इसके बारे में मैंने डिस्कशन ऑलरेडी कर दिया है। आज मैं बच्चों औरंगाबाद का जो महाराष्ट्र का बेस्ट कॉलेज है बच्चों, मतलब उसकी रैंक बहुत अच्छी खासी रैंक है और अच्छी खासी फैसिलिटीज भी है, उसके बाद में उसका प्लेसमेंट भी अच्छा होता है, ठीक है। तो उसके बारे में उसका डिस्कशन करेंगे, उसका रेट क्या है क्या नहीं, सभी उसकी फीस क्या होगी। अब नहीं कि बच्चों अराउंड मैं फीस बताऊंगा, एकदम एग्जैक्टली आपको फीस नहीं देने वाला हूं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो रेट है इंजीनियरिंग कॉलेज का A triple A plus rate, अच्छा रेट है बच्चों। ओनरशिप पब्लिक गवर्नमेंट है बच्चों, ये अप्रूवल हो चुका है, एफिलिएटेड हो चुका है। जेंडर को एजुकेशन मतलब लड़की और लड़के दोनों भी होते हैं, है ना, को एजुकेशन मतलब। इस्टेब्लिश ईयर है 1960, मतलब पुराना कॉलेज है और अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज है, इसलिए अब लोगों को अच्छा खासा कॉलेज मिला है। चलो टोटल फैकल्टीज है इसमें 81 फैकल्टीज है। टोटल स्टूडेंट जो होते हैं बच्चों 1970। डिग्री इसमें M E, M Tech, B BTech, MC है, पीएचडी, ठीक है। कॉलेज की जो रैंक मिली थी, रैंकिंग मिली थी 2019 में, 18-19 में, वो 53 थी बच्चों इसकी रैंक, अच्छी खासी रैंक, मतलब बहुत कम भी नहीं बहुत ज्यादा भी नहीं है बच्चों। इसमें हाईएस्ट जो सैलरी ऑफर्ड हुई थी 2000 यहाँ पे 18 टू 2019 में सबसे ज्यादा यहाँ पे 7 लाख पर एनम, मतलब एक साल की इतनी सैलरी होगी, इतना ऑफर मिला था उसमें हाईएस्ट सैलरी का, ठीक है। इसमें आप लोगों को ब्रांचेस दी वाली सिविल इंजीनियरिंग है और उसके लिए आपको टोटल जो फीस है 2.72 लाख है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए 2.97 है, ठीक है, ज्यादा इससे। सीएस एंड इंजीनियरिंग मतलब कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए 2.97 है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन 2.97 लाख, इतनी फीस लगेगी टोटल आपको साल की। यहाँ पे ट्यूशन फीस जो होती है वो 60,000 होती है, उसमें कुछ ऐड होके, और उसकी जो हॉस्टल की फीस होती है, ठीक है, जो हॉस्टल की फीस है वो 20,000 फीस है आपकी टोटल मिला के, ठीक है, ये आपको हॉस्टल को फीस लगने वाली है। IT, information technology and electrical engineering के लिए भी आपको ये फीस टोटल लगेगी। आपको एक ही टाइम पे वन इंस्टॉलमेंट नहीं होता है, उसको चार मतलब 4 ईयर का कोर्स है। 4 ईयर का कोर्स होने के कारण यहाँ पे आप लोगों को अलग अलग साल में अलग मतलब उसके डिवीजन करके आपको फीस भरना पड़ती है, तो आपको एट ए टाइम इतनी फीस भरने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। इसके अलावा बच्चों इसका प्लेसमेंट भी बहुत अच्छा है। आ, वहाँ पे प्लेसमेंट के लिए अच्छी अच्छी टाटा जैसी कंपनी भी आती है, या कुछ प्रॉपर औरंगाबाद की जो कंपनीज होती है वो भी वहाँ पे प्लेसमेंट के लिए चली जाती है और वहाँ पे आपका प्लेसमेंट हो सकता है। ऐसे बहुत सारी कंपनी वहाँ पे आके विजिट करती है। इतना मैं डिटेल में कौन कौन सी कंपनी होगा, कहाँ कहाँ प्लेसमेंट होगा, कहाँ कहाँ नहीं, ये नहीं बता सकता हूँ। उसके बाद में आपको कुछ फोटोज भी मिलेंगे, फोटोज के ऊपर ध्यान देना कि कॉलेज की बिल्डिंग कैसी होगी, क्या होगी, सब डिटेल में बच्चों आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप अपनी वहाँ पे कौन सी फैकल्टीज है, क्या है, कितने सीट्स अवेलेबल है, पूरी डिटेल्स में इंफॉर्मेशन मिलेगी। जैसे कि साठ, सिक्सटी सिक्सटी मैक्सिमम ब्रांचेस में सीट्स अवेलेबल है, कुछ इसमें 120 भी है। तो आपको वो पूरे कोर्सेस में यहाँ पे कितने सीट्स अवेलेबल है, क्या है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल में, क्योंकि इसको वीडियो को बहुत बड़ा बनाना मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, इसलिए नीचे जाके आपको डिटेल्स में इंफॉर्मेशन मिलेगी, वो इंफॉर्मेशन आपको पढ़ना है। उसका रैंक क्या होगा, आपको कितने नंबर चाहिए और कितने रैंक पे आपका नंबर लग सकता है। जैसे कि आ, कुछ सालों पहले वन ट्वेंटी सिक्स, दो, दो, टू ईयर्स पहले 126 पे भी कोई ब्रांच मिली थी वहां पे, लेकिन आपको नियर अबाउटली 140 के ऊपर नंबर होना बहुत जरूरी है, 140 नंबर मैक्सिमम होना चाहिए। बच्चों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो शेयर लाइक करना है, और भी आपको कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में डालो, तो मैं हर कॉलेज, गवर्नमेंट हर कॉलेज की इंफॉर्मेशन, थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन आपको देते रहूंगा। और अगर आपको सिटी वाइज कितने, कौन से सिटी में कितने गवर्नमेंट कॉलेज है, कितने प्राइवेट कॉलेज है, कितने फंडेड कॉलेज है, है ना, एडेड कॉलेज है, सभी के अगर लिस्ट चाहिए तो मैं आप लोगों को दे सकता हूं। So thanks for watching this video and best luck for your study.